जैसा कि दोस्तों प्रीवियस पार्ट में हमने मॉडिफिकेशन ऑफ टैप रूट के बारे में जाना, आज के इस वीडियो में हम मॉडिफिकेशन ऑफ Adventatious Roots के बारे में डिस्कस करेंगे। हमारा आज का topic Morphology of Flowering Plants का लेक्चर 4 है और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Adventatious Roots में किस प्रकार के मॉडिफिकेशन पाए जाते हैं और किस वजह से मॉडिफिकेशन होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Adventatious Roots की। तो जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि जो Adventatious Roots होते हैं इनका जो ओरिजिन होता है अदर देन रेडिकल्स होता है, यानी कि रेडिकल्स के अलावा इनकी ओरिजिन होती है, जबकि जो टैप रूट होते हैं इनकी ओरिजिन होती है रेडिकल्स से। तो आइए समझते हैं कि Adventatious Roots में मॉडिफिकेशन किस तरह का होता है और क्यों होता है। तो इनमें जो मॉडिफिकेशन होता है उसे हम थ्री पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो पहला जो टाइप है उसमें जो मॉडिफिकेशन होता है वो मैकेनिकल सपोर्ट के लिए होता है। दूसरा जो टाइप है उसमें जो मॉडिफिकेशन होता है Adventatious Roots में for the storage of food के लिए होता है। और जो लास्ट टाइप है मॉडिफिकेशन का, इसमें जो मॉडिफिकेशन होता है Adventatious Roots में कुछ स्पेशल फंक्शन परफॉर्म करने के लिए होता है। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं मैकेनिकल सपोर्ट के लिए Adventatious Roots में होने वाले मॉडिफिकेशन। तो इसमें जो सबसे पहला है वो है Prop रूट्स। तो आप सभी ने बनियान ट्री यानी कि बरगद का पेड़ देखा होगा और आपने देखा होगा कि ऊपर से कुछ स्ट्रक्चर नीचे की ओर लटकी होती हैं जो कि सॉइल में पिनेट्रेट करके अंदर की ओर चली जाती हैं। तो ये जो ब्रांचेस होती हैं ये बिहेव करती हैं लाइक the pillar और सपोर्ट करती हैं प्लांट को, और इन ब्रांचिंग को हम बोलते हैं Prop रूट्स। तो जो बनियान ट्री होता है तो उसमें खुद का रूट और स्टेम होता है। तो जो नॉर्मल रूट होते हैं वो तो सॉइल के अंदर होते हैं, और जो Prop रूट होते हैं वो ऊपर जो ब्रांचेज होते हैं वहाँ से निकलते हैं और ये हैंगिंग स्ट्रक्चर होते हैं और धीरे-धीरे ये क्या करते हैं कि, अ, वर्टिकली इंटर कर जाते हैं सॉइल के अंदर। तो ये एक तरह से मैकेनिकल सपोर्ट का काम करते हैं और हमको पिलर की भांति दिखाई देते हैं, जैसा कि आपने मकानों में देखा होता है कि पिलर होता है जो कि सपोर्ट करता है। तो इस तरह से जो Prop रूट होते हैं ये एक प्रकार के मैकेनिकल सपोर्ट करने वाले रूट्स होते हैं। आइए चलते हैं अगले मॉडिफिकेशन के एग्जाम्पल की ओर जो कि सपोर्ट के लिए है, वो है स्टिल्ट रूट। तो स्टिल्ट रूट आपको मेज और शुगर केन में देखने को मिलता है और ये जो रूट होते हैं ये नोड से निकलते हैं और ऑब्लिकली ग्रो करते हैं। ऑब्लिकली ग्रो करने का मतलब कि जो स्टेम होता है वो सीधा ग्रो करता है, ठीक है।
तो स्टेम का जो नोड है उस नोड से ये निकलते हैं और ये ऑब्लिकली ग्रो करते हैं और इनकी जो साइज़ होती है बहुत छोटी होती है और ये भी सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि टेंट में रोप लगे होते हैं और टेंट में जो साइड से रोप लगे होते हैं और टेंट को एक तरह से सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो स्टिल्ट रूट होते हैं ये भी एक तरह से रोप लाइक स्ट्रक्चर दिखते हैं, आप देख सकते हैं। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो शुगर केन के प्लांट होते हैं वो बहुत लंबे होते हैं, तो ये एक तरह से इनके जो बेसल पार्ट हैं वहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। आइए चलते हैं Adventatious Root के अगले मॉडिफिकेशन की ओर, जो कि सपोर्ट के लिए है, वो है क्लाइंबिंग रूट। तो जैसा कि नाम से ही क्लियर है कि ये जो जड़ें होती हैं यह ऊपर की ओर चढ़ने में सहायता करती हैं। तो क्लाइंबिंग रूट की भी जो ओरिजिन होती है, यानी कि ये भी नोड से ही निकलते हैं। In weak climbers twin around and climb the support with the help of climbing roots. तो जो कमज़ोर क्लाइंबर होते हैं, जो आसानी से ऊपर की ओर चढ़ नहीं पाते, तो इनके नोड से छोटे-छोटे क्लाइंबिंग रूट निकलते हैं और ये आसपास के जो सपोर्ट होते हैं उससे चिपक जाते हैं और चिपक कर जो क्लाइंबिंग प्लांट होते हैं उन्हें ऊपर की ओर चढ़ने में सहायता करते हैं, जैसा कि आपने मनी प्लांट या फिर ब्लैक पेपर या बीटल में देखा होगा। चलते हैं अगले सपोर्टिंग मॉडिफाइड Adventatious Root की ओर, जो कि है buttress root. Buttress roots are present at the basal part of stem and spread in different direction in the soil. तो आप सभी ने कभी न कभी इस तरह की ट्री देखे होंगे जिसमें कि वर्टिकली इलोंगेटेड और हॉरिजॉन्टली कंप्रेस्ड आपको रूट देखने को मिलेंगे। तो ये ऐसे रूट होते हैं जो कि सॉइल के अंदर जाते रहते हैं। तो बटरेस रूट आपको फाइकस में, टर्मिनेलिया में देखने को मिलता है। आइए चलते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ Adventatious Root के अगले टाइप की ओर, जो कि है फूड स्टोरेज के आधार पर। तो स्टोरेज ऑफ फूड के आधार पर हमने टैप रूट में भी देखा था प्रीवियस वीडियो में। तो आइए आज के इस वीडियो में जानें कि जो Adventatious Root है उसमें किस तरह का फूड स्टोरेज के आधार पर मॉडिफिकेशन पाया जाता है और ये कितने टाइप के होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है सिंपल ट्यूबरस रूट्स। तो अगर हम बात करें सिंपल ट्यूबरस रूट की, तो ये क्रीपिंग रूट होते हैं और ये फूले हुए होते हैं और सबसे बड़ी बात होती है कि इनका कोई शेप नहीं होता और ये हमेशा सिंगली एराइज होते हैं, यानी कि जहाँ पर बनते हैं अकेले बनते हैं, गुच्छों में नहीं बनते। और ये निकलते कहाँ से? ये स्टेम के नोड से निकलते हैं और सॉइल के अंदर चले जाते हैं, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं स्वीट पोटैटो का। This is the example of simple tuberous root. चलते हैं अगले मॉडिफिकेशन की ओर, जो कि है फैसिकुलेटेड ट्यूबरस रूट। तो फैसिकुलेशन का मतलब होता है गुच्छे में। तो जब गुच्छे में ट्यूबरस रूट मिलते हैं तो उसे हम बोलते हैं फैसिकुलेटेड ट्यूबरस रूट। इस तरह के जो रूट होते हैं वो आपको डहेलिया में देखने को मिलते हैं और इनका जो शेप होता है वो फिक्स होता है, ठीक है, यानी कि ये डिफिनिट शेप के होते हैं। चलते हैं अगले टाइप की ओर जो कि है नोड्यूलस रूट। तो ये भी रूट जो है ये स्टोर करता है फूड को। तो नोड्यूलस किसे कहते हैं? Only apex of the root become swollen, यानी कि इस तरह के रूट में जो एपेक्स रीजन होता है वो फुला होता है। तो आप देख सकते हैं ये एपेक्स रीजन है यानी किनारा है जो कि फुला हुआ है। तो जो किनारा अगर फुला होता है तो इस तरह के रूट कहलाते हैं नोड्यूलस रूट। तो इस तरह के रूट आपको मैंगो, जिंजर, टर्मरिक इनमें देखने को मिलते हैं। चलते हैं अगले टाइप की ओर जो कि है मोनिलीफॉर्म रूट्स। तो मोनिलीफॉर्म रूट्स क्या होते हैं? इनमें जो रूट्स होते हैं वो अल्टरनेट स्वेल होते हैं और दबे हुए होते हैं, यानी कि फूले हुए और पिचके हुए होते हैं। जैसा कि आप देखते हैं मोती की माला में, तो मोती की माला में जहाँ मोती होता है वहाँ फूला होता है, ठीक है, फिर मोती जहाँ खत्म होती है वहाँ पिचका होता है। तो कुछ इस तरह ये लगे होते हैं, इसलिए इसको हम बोलते हैं मोनिलीफॉर्म रूट्स। तो ये आपको ग्रासेस में, मोमोरिडिका में, इन सभी प्लांट में देखने को मिलते हैं। आइए चलते हैं Adventatious Roots के अगले मॉडिफिकेशन के टाइप की ओर जो कि स्पेशल फंक्शन के आधार पर है। तो इसमें सबसे पहला जो एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे एपिफिटिक रूट्स। तो आप सभी ने एपीफाइट प्लांट पढ़ा होगा कि ऐसे प्लांट जो कि किसी दूसरे प्लांट पर ग्रो करते हैं उन्हें हम बोलते हैं एपीफाइट प्लांट। और एपीफाइट प्लांट में स्पेशल टाइप का रूट होता है जिसे हम बोलते हैं epiphytic root. These root are also called aerial hanging roots. इन्हें हम एरियल हैंगिंग रूट्स भी कहते हैं क्योंकि ये जो जड़ें होती हैं हवा में तैरती हुई दिखाई देती हैं और ये स्पॉन्जी होती हैं। यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूँ, due to the presence of velamen tissue they are hygroscopic and have a porous wall. तो इसमें एक स्पेशल प्रकार का टिश्यू पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं वेलामेन टिश्यू। और ये जो वेलामेन टिश्यू है ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर होता है, यानी कि इनमें वाटर एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी होती है। चूँकि ये प्लांट किसी दूसरे प्लांट पर ग्रो करते हैं तो इनको वाटर तो नहीं मिल पाता, तो ये क्या करते हैं अपने चारों ओर इन्वायरमेंट से वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। तो इसके वाटर एब्जॉर्बिंग इस प्रॉपर्टी के कारण इसे हम बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर। तो याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है वेलामेन टिश्यू जो कि एपिफिटिक प्लांट में पाया जाता है। They are also called assimilatory roots due to their partial capacity of photosynthesis. तो इन रूट्स को एसिमिलेटरी रूट्स भी कहते हैं क्योंकि ये कुछ अमाउंट में फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना भोजन भी बनाते हैं। They absorb moisture from atmosphere, जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया था कि अपने एटमॉस्फेयर मतलब अपने चारों तरफ इन्वायरमेंट से क्या कहते हैं, वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं मॉइस्चर के फॉर्म में। एग्जाम्पल के रूप में लें एपिफिटिक प्लांट जैसे कि ऑर्किड, वेंडा, डेंड्रोबियम। तो इन सभी प्लांट को आप याद रखिएगा, ये सभी एपिफिटिक प्लांट है। और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वेलामेन टिश्यू, आप इसको याद रखिएगा, ये जो है आपको एपिफिटिक रूट में देखने को मिलता है। आइए चलते हैं अगले स्पेशल टाइप के Adventatious Roots मॉडिफिकेशन की ओर, जो कि है पैरासाइट रूट्स या फिर हास्टोरिया।
इन्हें हम सकिंग रूट भी कहते हैं। तो जैसा कि इमेज में आप देख सकते हैं, ये एक होस्ट है जिस पर एक पैरासाइट विस्कस एल्बम पाया जा रहा है और इसके पास पैरासिटिक रूट है हास्टोरिया, जिसके थ्रू ये होस्ट से क्या करता है, न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करता है। तो ये करते क्या है, अपने हास्टोरिया को होस्ट प्लांट के अंदर पिनिट्रेट करते हैं और इनका जो वस्कुलर बंडल होता है वो होस्ट प्लांट के जाइलम तक जाकर पहुंचता है और जो भी न्यूट्रिशन होस्ट प्लांट एब्जॉर्ब करते हैं वो इन पैरासाइट प्लांट को मिलता रहता है। तो जो पार्सल पैरासाइट्स होते हैं, इनके जो हास्टोरिया होते हैं वो केवल जाइलम एलिमेंट तक ही पिनिट्रेट करते हैं और उसके थ्रू ये वाटर और मिनरल एब्जॉर्ब करते हैं। तो यदि हम पार्शियल पैरासाइट्स के एग्जाम्पल की बात करें तो इसका एग्जाम्पल है विस्कस एल्बम। अब यदि हम बात करें टोटल पैरासाइट की, तो जो टोटल पैरासाइट होते हैं ये अपना जो हास्टोरिया होता है उसे होस्ट प्लांट के जाइलम और फ्लोएम दोनों तक पहुंचा देते हैं और जिसके थ्रू ये एब्जॉर्ब करते हैं वाटर, मिनरल और न्यूट्रिएंट्स। तो पार्शियल पैरासाइट केवल वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब करते हैं, जबकि जो टोटल पैरासाइट्स होते हैं वो वाटर, मिनरल और न्यूट्रिएंट्स तीनों ही एब्जॉर्ब करते हैं। इसका एग्जाम्पल अगर हम बात करें कस्कुटा, ओरोबैंकी। चलते हैं अगले स्पेशलाइज्ड रूट्स की ओर, जो कि है एसिमिलेटरी या फिर कह सकते हैं फोटोसिंथेटिक रूट। तो जैसा कि नाम से ही क्लियर है कि ये ऐसे रूट्स होते हैं जिनमें कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं, यानी कि क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और जिसकी वजह से ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। और यदि बात करें हम इनके हैबिटेट की, तो इनका जो हैबिटेट होता है वो बहुत ही लार्ज है, यानी कि ये टेरेस्ट्रियल, एक्वेटिक, यहाँ तक कि ये एपिफिटिक रूप में भी पाए जाते हैं। When these root expose to the sun they manufacture food. और ये जो रूट है जब सनलाइट के कांटेक्ट में आते हैं तो फॉर्मेशन करते हैं अपने फूड का। एग्जाम्पल की बात करें टीनोस्पोरा, तो टीनोस्पोरा आपको इमेज में दिख रहा होगा, ये सपोर्ट के थ्रू चढ़ रही हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं आपको फोटोसिंथेटिक रूट दिख रहा होगा। ये एक प्रकार के हैंगिंग रूट्स होते हैं जो कि सनलाइट के प्रेजेंस में अपने फूड का फॉर्मेशन करते हैं। इसी तरह के रूट आपको ऑर्किड में भी देखने को मिलते हैं। एक और एग्जांपल की बात करते हैं ट्रेपा, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में सिंघाड़ा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ट्रेपा में जो ब्रांच्ड ग्रीन रूट आपको देखने को मिलेंगे। और इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि ये एक्वेटिक प्लांट है। आप सभी जानते होंगे कि जो सिंघाड़े की खेती होती है वो कहाँ होती है, वो होती है पानी में, ठीक है। आइए चलते हैं अगले मॉडिफाइड Adventatious Roots की ओर, जो कि स्पेशल कैरेक्टर रखता है और वह है रिप्रोडक्टिव रूट्स। तो कुछ पौधों में जो Adventatious Roots होते हैं उनमें बड डेवलप हो जाते हैं जो कि आगे चलकर लीफी सूट का फॉर्मेशन करते हैं। तो एग्जाम्पल की बात करें तो स्वीट पोटैटो।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का लेक्चर फोर, जिसमें कि हमने मॉडिफिकेशन पढ़ा Adventatious Roots में। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूँ उस-, उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।